हेलो गाइस वेल्कम बेक टो आर यूटुब चैनल इस इस फ्यमून आइप शांसलेट इसके से आप सब्सक्राइब होने वाली है बहुत स्पेशल और बहुत ग्यादा लंबी क्योंकि जो है इसमें आप लोगों देखना है एंड में लास तक बंदे हुए क्योंकि इसनी बड इस वीडियो में बताएंगे सारी जानकारी पर देखते हैं वैसी बड़ी लंबी वीडियो है इस वीडियो में बताएंगे सारी जानकारी पर भी प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे स्प्रक्षबलों की गोपियेता भंग होती है डिफेंस डिटेक्टिव सेना का सम्मान करता है और उनहीं जानकारीयों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौझूद है नमस्कार दोस्तों डिफेंस डिटेक्टिव के एक और नए एपिसोड में आपका स्वागत है आज बात होगी पाकिस्तानी सेना की सबसे बड़ी बैज़ती की लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर मैं अपने उन सभी दर्शकों का शुक्रिया अदा करना चाहता जिन्होंने 65 की जंग वाले वीडियो को खूब सराहा है आप सभी का हाथ जोड कर अभिनंदन करता हूं ऐसे ही डिफेंस डिटेक्टिव को प्यार देते रहिए अपना साथ देते रहिए साथ देने के लिए आपको डिफेंस डिटेक्टिव चैनल को सबस्क्राइब करना हो बेल आइकान दबाना होगा जिससे यहां अपलोड किये गए वीडियो की जानकारी आप तक फॉरान पहुंचाए क्योंकि यह रहिए लुद्र ना मातर के व दर्शक है जो वीडियो देख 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 और चैनल सब्सक्राइब करेदर ने तर दूम इशुद्राइब का जि पाकिस्तान से हुई हमारी जंग का इस वीडियो में भी पाकिस्तानी ही बताएंगे कि 71 की जंग में हुआ क्या था एक भी हिंदुस्तानी इसमें नहीं बोलेगा क्योंकि 71 की जंग में पाकिस्तानी सेना की बुजदिली पूरी दुनिया ने देखी जिसे शर्म के बोज तले आज भी पाकिस्तानी सेना दबी हुई है वो इस दाग को धोना चाहती है बार बार कोशिश करती है लेकिन उनकी रगों में दोड़ता बुजदिल खून दाग को और जादा बढ़ा देता है वो तारीक थी 16 दिसंबर की ये तारीक थी पाकिस्तान के 90 हजार से जादा सैनिकों को इंडियन आर्मी के सामने घुटने पर लाने की दिसंबर जब भी आता है तो पाकिस्तानियों के पुराने जखमों को ताजा कर देता है ये पराने जखम पाकिस्टान के जिसम पर नहीं, बलके पाकिस्टान की रूख पर लगाए गए थे यकिनां आप समझ चुके होंगे 16 दिसंबर 1971 ये पाकिस्तान की तारीख का वो स्या दिन है जिस दिन पाकिस्तान दो लख्त हो गया दो टुकडे हो गया काईजाज मुहमद लिजना का बनाया हुआ पाकिस्तान तक्सीम हो गया ओ भाई मुलक किसी 16 साला दोशीजा का दिल नहीं होता जो इतने आराम से तूट जाए उसकी तलीख होती है उसकी गहराई में जाके देखना होता है मैं इंडविजूस की बाद करता इन तीन कैरेक्टर्स की जगे भुट्टो साहब मजीद साहब और याया खान साहब इनकी जगे कोई और होता तो मुम्किन है ये बाद 6 मीने आगे चली जाकी ये टूटना था एटिचूड और बेहेवियर ने तोड़ा है हमारी अश्राफिया के एटिचूड और बेहेवियर ने पाकिस्तान की हिस्ट्री में एक चीज बहुत कामन है जो के 47 की बार में भी थी और 65 में भी थी कि उसके पीछे मिली टेरी का जो है वो अनसरसरी किसम की डिसीजन मेकिंग की पावर्स थी कि उन्होंने अवाम को एक तरफ रखके पार्लिमेंट्स जो है उनको ना कंसल्ट करके जो पापुलर मेंडेट है वो लिए बगाएर अपने फोजों को जो है वो जंग में जोंक लिया था एक बहुत बड़े इंटेलेक्ट्वल ने उस समाने में कहा था कि ये पाकिस्तान एक खुब्सूरत गुल्दान की तरह है शेख मजीब इस पे मंडलाती भी मक्षी की तरह है यादी मसला कोई नी ये उसको हथोड़े से मारना चा रहे है मक्षी निकल जाएगी गुल्दान तूट जाएगा अपने रविये अपने एटिचूद मश्टकी पाकिस्तान को बंगला देश मनाने में हमारी रूलिंग इलीट के एटिचूद और बहेवियर का उस एरोगन्स का उस बद्तमीजी का उस बद्दिमागी का वो जिम्मेदार है कोई बंदे जिम्मेदार नहीं यह याद रखना अब जरा आप ही सोची जब जब यह तस्वीरे पाकिस्तानी आर्मी के बंदों की आँखों के सामने से गुजरती होंगी तो उसे कितनी शर्म महसूस होती होगी उसे लगता होगा कि उफ इसे देखने से बहतर होता किसी और मुल्क में पैदा हो लिते कम से कम इस जलालत से तो बच जाते तो दोस्तों आज के अपिसोड में मैं यह साबित कर दूँगा कि उपर से शेखी बगारने वाली पाकिस्तान की सेना अंदर से कितनी डरपोख है कितनी नाकाबिल है उनके खुफिया जन सी आई साई जिसके शान में पाकिस्तान के लोग कसीडे पढ़ते है उसकी असल आउकाद क्या है शुरुआत करते हैं वहां से जहां पूरवी पाकिस्तान जिसे अब बंगलादेश के नाम से जाना जाता है वहां के आर्मी कमांडर जनरल एके नियाजी ने भारती सेना के सामने सरेंडर कर दिया था ये सानिहा उस दिन वकूप वजीर हुआ जब ठाका में पाकिस्तानी फौज की इस्टन कमांड के सबरा लेटिनेट जनरल अमीर अबदुला खान नियाजी ने भारती फौज के एक जनरल लेटरिने जनरल जगजीत सिंग रोडा के सामने हत्यार डाले और सिरिंडर की डाकुमेंट पर दस्खत किये Last at a formal ceremony, the officers of Pakistan's army, navy and air force laid down their arms It was a somewhat theatrical event General Gandhav Nagra assured the officers that they would be treated with the utmost correctness according to the Geneva Convention Provide all protection and safety No measure of reprisals would be taken Three boarding, matching, medical facilities would be provided to you all and all your ranks Then on the command of their own senior officer present, General Mohammed Jamshed The leaders of Pakistan's defeated army laid their pistols, sten guns and rifles on the grass in the final token of surrender Why did you in the end surrender? Because for the consideration of the human life तो पाकिस्तान के मेरे उन दोस्तों के लिए ये सबूत है जो कहते हैं कि पाकिस्तानी सेना हत्यारों से नहीं, जजबे से लड़ती है, इमान से लड़ती है और मौत से नहीं डरती है क्योंकि इसमें जो रिपोर्ट दी गई उसके बाहर आने पर पाकिस्तान और उसकी सो काल्ड बहादूर आर्मी की शर्म और ज़्यादा बढ़ जाती इस रिपोर्ट को अगर आप पढ़ेंगे तो यकीनन जो सान्हाय मश्रकी पाकिस्तान है उसके कुछ हकायक आपके इलमे आ जाएंगे, आपका सर शर्म से जुक भी जाएगा 71 के जंग में पाकिस्तानी आर्मी की बहादूर की दास्तान, आपको उनके एक बड़े अफसर लेफिनेंट जनरल अली कुली खान के जुमानी सुनवाते हैं किस तरह जब उन्हें पता चला कि भारती फौच चड़ बैठी है, तो उन्होंने भागने में ही भलाई समझी या नेपाल के रस्ता था या बर्मा की तरफ तो हम सब ने बर्मा की तरफ इख्तियार किया रस्ता और इसी वज़ा से हम सुबा दो बुजे रवाना हो गए थे तो इस तरीके से हम बज़ गे थे हलाकि पाकिस्तान में इसे बड़ी बहादूरी के तोर पर याद किया जाता है कहा जाता है कि भारती फौज से बचकर बर्मा के रास्ते पाकिस्तान पहुँचना हिम्मत और दिलेरी का काम था पर भाई मैं तो इस पर यही कहूंगा कि इसे बुजदिली कहते हैं जंग मैदान से भाग जाना बहादूरी नहीं हो सकती पाकिस्तानी आर्मी बुजदिलों की जमात है डर्पोक है सिर्फ बातों के शेर है और मैं पाकिस्तान की आर्मी को बुजदिल ऐसे ही नहीं कह रहा इसके लिए मेरे पास सबूत है, बगैस सबूत मैं कोई बात नहीं कह रहा है, सुनिये और ये कोई सुनाई बात नहीं है, प्रिगेडियर सादिक सलीक ने इसका जिकर अपनी किताब में किया है अब ये जनरल नियादी साब जो बाते तो बहुत बड़ी बड़ी करते थे, लेकिन जब एक्शन का वक्त आया, तो रोने लगे, हिचकियां ले लेके रोते थे, जी हाँ, ये किसने लिखा है, ये बर्गेडियर सिदीक सालिक ने अपनी इस किताब में लिखा है, मैंने ठाका डूबते देखा, ये किताब अंग्रेजी में में मुझूद है, विटनेस टू सिरेंडर, लेकिन इसका अर्दू तरजमा मेरे पास मुझूद है, इन्हों ने ये भी लिखा है, कि जब दिसंबर में हालात खराब हुए, जंग शुरू हो गई, तो साथ दिसंबर 1971 को, जो म गर्डी सदीग सालिक साथ लिखते हैं, कि वहाँ पर मेजर जनलर रौफ फरमान अली भी मौझूद थे, और उनकी मौझूदगी में, उनकी मौझूदगी में, जब गुर्णन ने पूछा कि न्यादी साथ बताएए, महाज की क्या खबरे हैं, तो न्यादी साथ रोने दो दिन हम होल्ट कर लें, हम कुछ अपना कुछ कर सकते हैं, लेकिन इन्हों ने कहा, न्यादी साथ ने नहीं हमें सरेंडर कर देना चाहिए, हम ज़्यादा रेजिस्टर नहीं कर सकते हैं, मरना हमारे बहुत लोग मरेंगे, तो इनकी बहुत इंसिस्टेंस और करता है, उसका कसूर है, तीसरा जो है, उसका कसूर है, जिसने आत्यार पेंके खुद वहां पर लड़ते हुए, उसने वापस आके जो अपनी कताब लिखी, उसने सब इनके सर डाल दिया, तो उसमें ये ऐसे लगता है, जिसको अब हैडलेस चिकन कहते हैं, हम कर किया रहे ह हमने लड़ना है, आखर दम तक बंगलादेश को बचाना है, इसको अलदा करना है, यानि एक पालिसी कानफलिक्ट जो है, उनके अंदर जो है, वो चल रहा था, क्लारेटी नहीं थी के हमारा मकसद क्या है, और फोजें लेके वहां पे गुस गए, जिसके इनतीजे में ना तो वो पूरे तरीके से अपना जो पोटेंशिल है, उसको यूज कर सके, वो नहीं जो है, वो पीछे अटने की पोजिशन में रहे, और एल्टीमेटली जाके उनको अथ्यार पैंटने पड़े, ये कहां तक सचाहिए, कि ये मैसेज जो है, या तो जी एच की उसे आया या लेवल तक रहा और फिर आगे इसको कम्यूनिकेट नहीं किया गए जबके फौच के एक मर्बूत निजाम होता है, ये आपकी नॉलिज में क्या इस तरह के वाकात हुए है? ये फैसला तो जनल याया और जनल हमी जो सवक्त चीफ उफार्मी स्टाफ थे, ये इनका फैसला था और इनों ने इनों ने ये फैसला नियाजी कर पहुचाया था, कि आप लड़ने का कोई फायदा नहीं हत्यार डालेना चाहिए ये तो आप लोग जानते होंगे ना, कि जन्ग में हथियार डालने का मतलब क्या होता है और वो भी एक दो नहीं, नबे हजार से जादा सैनिकों ने भारती जैना के सामने घुटने टेके, आप लोग नहीं मानते ना, कि आपकी सेना की सकामान ने उसमें जंग लड़ने के निए दिमाग ही नहीं। की से लगई लोग ही खोल रहे हैं. सुन लीजी। पाकिस्तान और भारत की जो बाकाइदा जंग है ये तो शुरू हुई 3 दिसंबर 1901 को लेकिन भारत ने पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत का फैसला यकम अपरेल 1901 को कर लिया था और रागवन साहब ये भी लिखते हैं इस किताब में कि बाकाइदा जंग तो 3 दिसंबर 1901 को और आखीर में तो ट्रेनिंग में रेनिंग दी भारत पाकिस्तान में ऑपरेटर रहा है और बेचारी आई एसाई उसे कानो कान खबर ले खबर कब होती है जब पाकिस्तान दो टुकडों में बढ़ चुका होता है जरा सोचिए किसी देश की खुफी आज़नसी और वहां की सेना के लिए इस से बड़ी शर्म की बात और क्या होगी? के केलकूलिशन क्यों इंडिया इंडिया आटेक नहीं करेगा और वहां अगर यह along की आप्सा और के लिए किसे जारें में आज़नसी की तरा फ़न देश किंग पर दुekा तो यह नहीं थैसे और तक्रेहें नहीं करे गया निकाल के इने लियाएगा वहाँ पर हमारी आर्मी ने इंडियन आर्मी को टोटल वॉक आउट दे दिया और विड्रॉ करके सब और धाका के डिफेंस का भी कोई प्लैनिंग नहीं थी कुछ नहीं था मैं तो पाकिस्तानी आवाम को कहूँगा कि आप लोग अपनी सेना की तरह शुतर मुर्ग मत मनियें सच को स्विकार करना सीखिए जंग किसी काम की नहीं काम गरीबी को मिटाना है आने वाली नसलों को अच्छी शिक्षा देनी है और लोगों को डोयम दरजे का नहीं समझना है क्योंकि यही काम आपने पूरवी पाकिस्तान के बंगालियों के साथ किया आपके मौजूदा प्राइम मिनिस्टर इमरान खा किया कहा था जरा सुन लीजी और हमारे से जूट बोला गया प्रापगेंडा था एक ही पी टीवी था एक ही अख़बार कंट्रोल थी हम यहां लड़ते पिर रहे हैं मैं इंग्डन गया सबसे लड़ा हूं कि नहीं नहीं हमने पाकिस्तान ने बिलकुल ठीक किया यह हिंदुस मार्च 71 में मैच हुआ था वो आखरी दफ़ा था आखरी जहाज गया उसके बाद अपरेशन शेड़ा हो तो मुझे याद है कि वो मुझे तब कह रहा था कि इमरान यहां बड़ा तासुर पढ़ रहा है और लोग पाकिस्तान से इलेद्गी की कर रहे हैं और वो बड़ा प ये तो हम नहीं होने देंगे इससे तो सारा यहां की जो नैस्टल सेक्योरिटी स्टेट है वो खतम हो जाएगी तो क्यूधे पिल्लों जो ते वो इस पर ये जब फ्रत व इसंवी मैं ऑदाप आधरा पकिस्ताना की का मैरे बात में पूरसे इन याय Khang को मैंने कि जी डाक अर फाल है । इसका मतलब यहोड़ी तो नहीज है न जी के अब पाकिस्तान लड़ाई खत्म हुगई है लगे जी फिर तो अल – भार एद दाफस्क बाहरी कुंटरी इस पाकिस्तान है अन यह कैसे हो सकता है जी पता है मुझे क्या जवाब मिला जी जिसे जन सपोर्ट अबर्चु अरसे हैं जी मुझे खाना छोड़ो यार एक काले सारे काले बंगालियों के खातर हम वैस पाकिस्तान को खातरे में डाल दे जब वहां पे जल्म शुरू हो गया बंगला देश में तो वहां से लोग जो हैं रिफ्यूजी बनके इंडिया में बागना शुरू हो गए जैसे आपका अफ़नस्तान में हुआ था कि 30 लाख अफ़न जो हैं पाकिस्तान में आ गए थी इससे भी बड़ी तादाद में रखी जाना शुरू हो गए इंडिया के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलिंज था लाखों की संख्या में पूर्वी पाकिस्तान से रिफ्यूजी भारत आ गए भारत के लिए बहुत मुश्किल घड़ी थी तो ततकालीन प्रधानमंत्री इंडरा गांधी ने पूर्वी पाकिस्तान के लोगों की मदद करने का अलान कर दिया अंतराश्टेस्तर पर बहुत बड़ा दवाब था लेकिन इंडरा गांधी ने अपना वादा पूरा किया भारत की सेना बंगालियों पर पाकिस्तानी आर्मी के जल्म को रोकने के लिए पूर्वी पाकिस्तान में दाखिल होगी जाना चाहिए ऐसे नहीं जैसे आपको पड़ाई जाती है तो आप देखेंगे कि पाकिस्तान ने उसके बाद जो है वो हमला कर दिया था वेस्ट जो इसका माज़ है वेस्ट पाकिस्तान बारा मुला कहते हैं जी नाइटिन सैवंटी फन की वार में कश्मीर फेक्टर नहीं वेस्ट पाकिस्तान पे उस अमले के बाद जो है वो फिर जो है इंदोस्तान ने पूरे तरीके से जो है वो अपनी फोजें दाखल कर दी जिसके नतीजे में यह इदर ऐलान करते रहे कि हम तो जनाब बता नहीं अजार साल लड़ेंगे क्या करेंगे और उनका जनल जो था उसने अपनी राइफल जो है वो हिंदोस्तानी जनल को पेश कर दी के जनाब हम तो लगने की पूजिशन में नहीं है तो इसमें आप जो चीज पॉइंट है वो यह है कि ना सिर्फ आपने तारीशी तोर पे इस तरह के मतलब अड़वेंचर्स की है बलके आपने बाद में फिर उस तारीश को मसक करके उसको अपनी मर्जी से उसके निकालने की कोशशिक की उड़ मोड़ के फिर अपनी आइंदा नसल को पेश Shit and पाकिस्तान ने ये हिमाकत अमेरिका के दम पड़ी पाकिस्तान को भरोसा था कि ना सिर्फ अमेरिका बलकि उसके कहने पर दूसरे मित्रदेश भी जंग में पाकिस्तान का साथ देने चले आएंगे भारती एर फोर्स ने आस्मान में पश्मी और पूरी पाकिस्तान को अलग कर रखा था जमीन पर आर्मी ने रोक रखा था और समंदर में भारत की नेवी पाकिस्तान पर कहर बन का तूट पड़ी थी नेवी की शौरे गाता पर अलग से वीडियो बनाऊंगा क्योंकि वक्त यहां पर थोड़ा ज़ादा हो रहा है भारत को रोपने के लिए अमेरिका से फ्लीट चली ब्रिटन फ्रांस भी थे लेकिन अभी आधे रास्ते भी नहीं पहुंचे थे कि उन्हें भागना पड़ा जी यह सब भूटी बाते हैं यह सब गलत बाते हैं और कौम को भी धोके में रखना और अपने फौजी और अपने लोगों को धोके में रखना अब जब उसको शो किया तो उस वक्त जो है ब्रिटिश जो है उन्होंने रेडियो जो बहुत इंटरसप्ट वा और उसकी आज तक को कि वी आटू लेट उन्हें का क्या हुआ तो उन्हें का जी वहां तो रूसी तो पहले से बैठे हुए और उनकी न्यूक्लियर आप दोसे हैं हम तो आगे नहीं जा सकते वहां से आपका जो बैरी बेड़ा है जिसके इंतजार में बंगला देश बंगला देश बन गया व पाकिस्तान नहीं रहा है गया कि यह जो हमारे सारे दोस्ते इनको आचनक क्या नजर आ गया यह तो बाद में जरनलों को पता चला कि उनको वहां खलीज बंगल में जो है वह सोविट यूनियों की जो थी रश्य ने बहुता देट देट हैं तो वह बागे यानि यहां भी प स्कूलों में जंग की जीत की कहानिया पड़ते हैं जो आपको बताया जाता है जूट है तो मगंडा है बाद दानिश्वेर इसको भी फता का नाम देने की कुश्ट करते हैं तो 71 की वार पे भी आप यह कह सकते हैं कि हमने जीती ती जिसमें आपके 90,000 लोग जो हैं कैदी ब दूसरी जंग आजीम के बाद मिली टरी का सबसे बड़ा स्रेंडर जो है वो यहां पे हुआ के 90,000 लोगो आत्यार पहंके कैदी बन गए आप जब किसी यंग जिनरेशन को या बच्चों को गलत चीजें पढ़ाते हैं या उनको मिस गाइड करते हैं या उनके डिस इंफरम को भी आप इस तरी के से मिस्काइड करते हैं हमारे मुल्क का एक अल्मिया यह रहा है पाकिस्तान का के तारिख कभी दुरुस्त पढ़ाई नहीं गई न पताई गई वाकिया कुछ और होता है हमें पढ़ाया कुछ और गया है एक तरफ तो फौज हार चुकी जंग 1971 इतना बड़ा लॉस दोस्तों यही नहीं मेरे पास और भी कई सारे सबूत हैं आपके पाकिस्तान में कई किताबे मौजूद हैं जिने आप लोगों को पढ़ना चाहिए कुछ किताबों के नाम मैं बताता हूँ जिनमें आपकी सेना कितनी काबिल है इसका जिक्र किया गया है यकी पाकिस्तानी आर्मी ने अपनी चवी से जादा खो दिया बंग्लादेश का अजाद होना पाकिस्तान अपमानित हुआ अपनी 24 फीसदी आबादी कीमती का चमार और सांस्कृतिक विविदिता खो दी इसके दश्कों बाद अबड़ाबाद का ओपरेशन जिसमें उसामा बि किया और पश्य में बेकार एडवेंचर किया जंग के लिए स्पष्च लक्ष का ना हुना पश्य में कमांड के फिलियोर को दिखाता है आगे वो किताब में लिखते हैं आर्मर और इंफेंट्री में ट्रेनिंग की कमी साफ दिखी कमांडर और दूसरे कर्मियों को आर्मर क सेना की तैनाती कैसे करें, उसमें जल्दबाजी, टुकडियों के बीच कोई कॉडिनेशन का ना होना, जी एचक्यू और एयर एचक्यू में कॉडिनेशन में कमी, मुव्मेंट कंट्रोल नहीं था, नाकामियों के लिस्ट बेहत लंबी है, फिरोज हसन खान अपनी किताब पाकिस्तान के दोनों हिससे आईसोलेट किये जा चुके थे, पाकिस्तान 1971 की जंग कई वजहों से हरा, जिसमें स्ट्रेटीजिक पलंडर, पूर लिडर्शिप और बेहत कमजोर मिलिटरी स्ट्रेटीजी थी, हसन असकरी रिजवी अपनी किताब, स्टेज और सोसाइटी इन पाकिस्तानी सैनिकों के पास एर कवर नहीं था, नेवी का प्रदर्शन बहुत खराब था, 16 दिसम्बर को पाकिस्तानी कमांडर ने भारत के सामने आत्म समर्पन कर दिया, इसके अलावा डिफन्स डिटक्टिक पे पास अमेरिकी खोफी आजंसी, C.I.A. का भी एक दसावे जो इस जंग पर तयार किया गया था, इसमें जंग के दोरान अलग-अलग इवेंट्स की जानकारी दी गई है, इसमें 22 नवंबर को लिखा गया है कि भारती एर फोर्स ने तीन पाकिस्तानी F-86 से बस विमानों को मार गिराया था, C.I.A. की इस दसावेज में एक जगा लि जाएंगे, वो मदद को काट दिये जाने से भी नहीं डरती और उन्होंने पूर्वी पाकिस्तान से पाकिस्तानी सेना के हट जाने की मांग की, तीन दिसम्बर की तारिक में लिखा है कि पाकिस्तान ने पश्चमी भारत की सीमा पर हमला कर दिया, इसमें ये बताया गया कि पाकिस्तानी सेना चंब और खेमकरन तक तो पहुँच गई, लेकिन इंडियन डिफेंस को तोड़ नहीं पाई, उससे आगे नहीं बढ़ पाई, भारतिय वायु सेना ने कराची और दूसरे शहरों पर हमला किया, पांच दिसम्बर को भारतिय नेवी के मिसाइल बोर्ट के पश्चिम में सीजफायर के लिए तयार हो गए, तो दोस्तों उम्मीद है आपको 71 की जंग का सबूतों के साथ बना ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर अभी तक आपने डिफेंस डेटेक्टिव को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, औ आपको दो ऐसे वीडियो के हिस्सों के साथ छोड़े जा रहा हूँ, जिससे आपको पता चल जाएगा कि पाकिस्तान की आवाम को कैसे वहां की मीडिया और सेना मिलकर मूर्ख बना रहे हैं, जैहिंद। मश्रकी पाकिस्तान अलादा ना हुआ होता। इंटरनेशनल वाडर पे यक तरफा जंग इंडिया ने आप पे मुसलत की थी, पाकिस्तान के आवाम ने पाकिस्तान के खिलाफ छुटकारा हासल करने के लिए बगावत नहीं की थी, यह सब जूट है, यह बलकुल गलत है, यह हिस्ट्री इस आख सामने आ चुकी है, जो सह ही बात है, वह सही है, मश्रिकी पाकिस्तान के अवाम ने पाकिस्तान के खिलाफ वगावत नहीं की थी, यह इंडिया ने आपके खिलाफ जंग मुसलत की थी, वापे तो पाकिस्तानी फाज भी नहीं थी, हमारी फाज भी बैरिक्स के अंदर मौजूद थी, हाँ, अफरा त जहनी है वो माइनसेट है जो इस वक्त नई दिली में बैठा है और हुक्मरानी कर रहा है ये आपका दुश्मन है ये दुश्मन जो है पाकिस्तान की वजूद का दुश्मन है ये दुश्मन जो है ये माइनसेट है जो नई दिली में बैठा है 1950 से पाकिस्तान में प्रॉस्ट कि अवर वहां से स्टार्ट करें और बहुत ही यार मतलब अफ्तोस वाली बात है कि एक तो चलो यह हुआ सब हार गाया आप अपने सरेंडर कर दिया आपके अपर से जूब बोले आपके आपने यार हमारे आप दिखो कि तालीम का निजाम हमें जो है हमने पड़ा है कि पाकेस कि पाकिसान के अपने लोग बता रहे है पाकिस्तान में क्या मतलब जो लोग पड़ेंगे उस पर ही बिलीफ करेंगे ना अब जो लोग आगे बढ़ बढ़ की बोलते हैं आप यह पाई अंदादा थोड़ी कोई लगा सकता है कि हमारे तालीम का निजाम में हुआ ही गलत द कि आपने जो है पूर जो है मैनेजमेंट फॉज की जंग चल लिए ना इसका कोई तरीका मतलब क्या किया हो जाके जो है 9000 फॉजियों ने जाके सरेंडर कर दिया यार मतलब किया रहा है हमने तो यह मुझे ता भी यादा रहा है कि मैंने किताबों में बढ़ा है हम लोगों हरने कि इस बिया है इसने सब्सक्राइब कर आप मतलब कर आप कि अपना एकस Iss Y Kylie है कि आप गरो एक जो है है हार गय है इसमें कोई आसी शर्म की बत però थोड़ी पर जिससरी के हमारे है Wahand एन्या आप में ऊपान पूझने है है भुट गलत है पाकिस्तानी अवाम को और पाकिस्टानी यूद पागल बनाया हुआ है इस सरी के से गलत पढ़ाई एक गलत पढ़ाई को बुलना हुआ है अगर होती है एकसेप करवा है तो सही है टूनिक क्या हो इसमें बुरा थोड़ी है बाकी पूरी जंग के स्ट्री हमें पता लगी और सारे पाकिस्तानी हामिद मीर इम्रान खान मतलब अब हमें पड़ाइन अब इस जारा है बस यह पाकिस्तान के निजांग किस्तान में आकर कोई भी जलाता है और अपनी अना के लिए कुछ लोग है अब बुबतने कौन है पाकिस्तान अभी ऐसी चला जैसे आज से 50 सन कहले चलना था जाज़ी जर जो गोई पतिली नहीं यह वाई और यह वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव थी मैं तो बलगे बोलूँगा हर पाकिस्तानी को देखने चाहिए ताके उनकी आंखे खुले है इसमें सबसे अच्छी चीज यह है कि आप कुछ कोई बोल ही नहीं सब्सक्राइब कि अपना कोई अपना इंडियन की आप बहुत है बाई कि यार असोस हुआ बहुत ज्यादा और सब्सक्राइब का हम लोगों को पता लगे यह अब ज़िए अब जिस तरिके से पचास साल से एक पट्टी बंदी वह न वह अटाने चाहिए मेरा शाल से ऐसे आपकी जो है अगर प्राहरमी की बाश्ची बाश्ची करो यह जो भी जितने भी वह बड़े लेवल पे हैं पॉलिटिशन से यह वह हैं आप हार जाते एक्सेप्ट कर लेते तो लोगों के लिए इद्द होती है अब जैसे हमें अब पता लग रहा है तो आप हारे और आपने फिर हम यह सब दिखाया कि हम लोग की जीद गया है त का यह कौन से लिए अगरें करता है विडियो से अगरें कर दे इस अबनाइम अम रहा हु ने जैँ ऐए हम लोग हार दे है और विटियों बुक्ति छानीर्स तो चिक्तियों सबस्ट चानी के बहुता है थैस्ना से को जो इस वी ए लगा जो है चत्त सबस्टानी में वेुला प्राइब कर दीगा निस्टर्राम पर फॉलो करने मुद्धे नेक्ट वडियो में बाइबाइब